एक guitar को लेके काफ़ी दिनों से कमेंट्स आ रहे हैं कि Enya E B X one pro review करो जल्दी। अभी शॉर्ट वीडियो डाला था मैंने इसकी अनबॉक्सिंग का, तो काफ़ी सारे मैसेज आए कि इसकी रिव्यू करो, इसका अच्छा सा रिव्यू बनाओ। बड़ी मुश्किलों से अरेंज करवाया आप सभी के लिए एंड I hope आप इस वीडियो को प्यार देंगे। Let's start. So finally आज हमारे पास है Enya E B X one pro trans acoustic. बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था मुझे भी आपकी तरह इसका डिटेल रिव्यू बनाने के लिए। हम बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं एंड बिल्कुल अच्छी तरह जानेंगे इस guitar के बारे में, ठीक है। चलिए let's start. तो बिल्कुल शुरू से शुरू करें तो ये guitar एक बैग में आता है जो कि काफ़ी अच्छी पैडिंग के साथ आता है एंड ये शेप इसकी अच्छी खासी बनी हुई है guitar के बैग की, है ना। ये कोई पेड वीडियो नहीं होगा, जेन्युइन वीडियो होगा। मैं एक महीने से इस guitar को यूज़ कर रहा हूँ तो जो भी कुछ होगा वो जेन्युइन होगा, ठीक है। सो ये है जी मेरे पास Enya E B X one pro mini dreadnought acoustic guitar. In hand feel बहुत ही औसम है, एक प्रीमियम guitar का फील आएगा आपको। आपने देखा होगा वो मार्टिन का एल एक्स वन में भी मॉडल है समथिंग, ये उससे इंस्पायर्ड है, पर ये बहुत अच्छे स्पेक्स के साथ आता है। एक चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी कि Enya ने इसमें ट्रांस अकूस्टिक पिकअप दिया है, वही वाला जो Enya nova go में दिया था, पर इसकी जो बैटरी बैकअप है वो Enya nova go से मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। बहुत लंबा चलता है इसका बैटरी बैकअप एंड इसकी वाइब भी बहुत अच्छी है, साउंड भी काफ़ी अच्छा करता है। सो, इस guitar का जो टॉप है वो है सॉलिड स्प्रूस टॉप। Enya का कहना है कि हम इसे दस साल के लिए एयर ड्राई करते हैं इस लकड़ी को, इस वुड को, एंड उसके बाद इसको guitar के लिए यूज़ करते हैं। एंड इस guitar की जो बैक एंड साइड्स हैं वो है एच पी एल रोजवुड, जो कि मार्टिन जैसे प्रीमियम ब्रांड्स में देखने को मिलती है। और इस guitar का जो प्राइस है मैं आपको बता दूँ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, काफ़ी अच्छा प्राइस है और इतने प्रीमियम स्पेक्स भी मिलते हैं आपको, है ना। And in hand feel guys seriously बहुत प्रीमियम है। मैं प्रमोशन नहीं कर रहा, जेन्युइन बता रहा हूँ आपको, ठीक है। कुछ खामियां भी होंगी तो हम उसको जानते हैं अभी बाद में। मैट फिनिश का ये guitar है, छोटू सा guitar है, बट it's मतलब Enya ने बहुत तसल्ली से इस पर क्राफ्टमैनशिप की है। बात की जाए इसके रिंग्स की जो साउंड होल के साइड में ये लेज़र के थ्रू किए गए हैं, नट एंड सैडल बोन के हैं एंड नेक जो है वो है महोगनी वुड का। आपको नेक पे स्ट्रैप बटन भी मिल जाएगा। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि बाइंडिंग के लिए कोई एक्स्ट्रा मटेरियल नहीं यूज़ किया गया, इसको ही एजलेस कर दिया गया है, जिससे क्या होता है कि सॉलिड टॉप गिटार्स में साउंड बहुत इनहेंस होता है। लास्ट टाइम हमने जब वो लैक का guitar रिव्यू किया था तो उसमें भी यही टेक्निक यूज़ हुई थी, यही क्राफ्टमैनशिप यूज़ की थी, है ना। आप देखोगे ये प्रीमियम सा बटन दिया हुआ है ट्रांस अकूस्टिक का, है ना, जिसको हम प्रेस करते हैं तो बहुत अच्छा वर्क करता है ये, राइट। ये देखिए आप कितना अच्छा वर्क करता है ये। चार प्रीसेट्स हैं एंड आप इसको Enya की ऐप से कंट्रोल कर सकते हो आसानी से, राइट। साइज वाइज अगर मैं इस guitar को कंपेयर करूं फुल साइज guitar से तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है। पर आपको पता है कि मेरे फेवरेट जो guitar है वो आजकल ट्रैवल साइज बने हुए हैं। ये guitar भी मेरा फेवरेट है, पर इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाया है मैंने कि मुझे ट्रैवल guitar साइज़ क्यों पसंद है, ट्रैवल साइज़ guitar sorry, है ना। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा।
जैसा कि मैंने बताया कि इस गिटार के साथ आपको पैडेड बैग मिलता है, बहुत ही अच्छा बैग है। एंड इसके साथ कुछ एसेसरीज भी मिलती हैं, जैसे कि सबसे पहले ये छोटू सा बैग, कितनी क्यूट सी चीज़ है यार। अगर कोई परफॉर्मर है, कहीं गिग्स में परफॉर्म करता है या टूर करता है, तो कितनी अच्छी चीज़ है उसके लिए, है ना। कॉम्पैक्ट सी, आप इसमें कुछ भी रख सकते हो जो आपका कैजुअली सामान है। ये स्ट्रिंग का सेट मैंने खोल लिया है, आप देख सकते हो। एंड ये स्ट्रैप का एक बॉक्स मिलता है। स्ट्रैप की जो क्वालिटी है it's really good, काफ़ी प्रीमियम स्ट्रैप है। जो Enya nova go के साथ मिलती है ये वही स्ट्रैप है, राइट। एंड उसके बाद पॉलिशिंग क्लॉथ, माइक्रोफाइबर, और ये हमारी कैपो है, और ये हमारी एक केबल है, ठीक है, चार्जिंग केबल है जिससे हम गिटार को चार्ज करेंगे। और देखा जाए तो इसके साथ आपको एक केबल भी मिलेगी, क्योंकि ये ट्रांस अकूस्टिक guitar है और सेमी अकूस्टिक भी है ना, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। क्वालिटी टॉप नॉच, सब कुछ टॉप नॉच है, क्योंकि इसको काफ़ी तसल्ली से बनाया मेरे ख्याल से Enya ने, तो अभी तक कोई कॉन नहीं मिला मुझे। ये गिटार थोड़ा सा मेरे को हैवी भी फील हो रहा है, एकदम लाइट नहीं है, और जिससे मेरे को एक मतलब कहते हैं ना थोड़ा थोड़ा भारी सा लग रहा है, काफ़ी अच्छा फील आ रहा है, पर्सनली बता रहा हूँ। सो guitar मैंने ट्यून कर लिया है एंड पहले एक स्ट्रम मार के देखते हैं। Normal point forty seven M M का पिक मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसा साउंड आता है। Let's listen. Sound सुन रहे हो ना, सॉलिड टॉप के क्या फ़ायदे हैं। छोटू सा गिटार में इतना बड़ा साउंड आ रहा है और इतने अच्छे सस्टेन के साथ। ये मैजिक है, ये जादू है सॉलिड टॉप गिटार्स का। ग्रेट। चलिए जी स्ट्रम करके देखते हैं। सॉलिड टॉप गिटार्स यार क्या साउंड करते हैं। अभी मैंने कोई भी प्रीसेट नहीं ऑन किया, आपको मैं पहले बता दूं, है ना। ये नेचुरल साउंड है जो रॉ साउंड है। I think जिन लोगों को Enya nova go से प्रॉब्लम थी कि वो ट्रांस अकूस्टिक, वो प्लास्टिक साउंड आता है थोड़ा थोड़ा, जिनको लगता है कि आर्टिफिशियल सा साउंड आ रहा है, उनके लिए ये चीज़ परफेक्ट है कि आपको वुडन guitar भी मिल रहा है, ट्रांस अकूस्टिक भी मिल रहा है और छोटू सा भी मिल रहा है, जो कि आपने देखा होगा अरिजीत सर के कॉन्सर्ट में वो यूज़ करते हैं मार्टिन का, अनुव जैन के कॉन्सर्ट में भी यूज़ होता है, वो मार्टिन का है। ये उससे इंस्पायर्ड है but at a affordable price, काफ़ी अच्छे प्राइस में है ये। विदाउट पिक स्ट्रमिंग यूज़ करता हूँ मैं, कैसी आएगी देखो।
वाह। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। सबसे पहला प्रीसेट यूज़ करते हैं ग्रीन, ठीक है। Okay, let's let's listen. इसमें डिले और रिवर्ब नहीं है, ये इसके साथ ही एक हारमोनिक्स कुछ ऐड हो रहे हैं। वाह। अगर मैं इसको एक बार और प्रेस करता हूँ तो ये ब्लू लाइट जलती है एंड ये रिवर्ब है, जैसे कि आपको पता ही होगा अगर Enya nova go की वीडियो देखी आपने तो। सी रिवर्ब, रिवर्ब कितना चाहिए, कितना लंबा रिवर्ब चाहिए, कितना ड्राई सिग्नल चाहिए, वो आप इस फेडर की मदद से यूज़ कर सकते हो। ये बटन भी है प्रेस करने के लिए और ये फेडर भी है, मतलब आपको प्रीसेट का कितना वेट सिग्नल चाहिए, आप इसको क्लॉकवाइज घुमाओगे तो प्रीसेट का साउंड फुल हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो प्रीसेट का साउंड कम हो जाएगा, राइट। कितनी अच्छी चीज़ें दी हुई हैं। अब जैसे ये प्रीसेट रिवर्ब वाला है तो एक गाना जहन में आ रहा है, वो प्ले करते हैं। ये जस्ट मैं कैजुअली प्ले कर रहा हूँ साउंड चेक करने के लिए, ठीक है, तो इतना ज़्यादा ध्यान मत देना। कैसा लग रहा है आपको बताइएगा ज़रूर, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो देखते हैं, डिले है बेसिकली, तो मैं डिले पे बेसिकली यही प्ले करता हूँ, मेरे को बड़ा अच्छा लगता है। देखो, ठीक है, और डिले की टाइमिंग्स आप ऐप के थ्रू यूज़ चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हो, है ना। तो पूरी आपके पास फ्रीडम है, कितना कुछ आप क्रिएट कर सकते हो एक guitar के बल पे ही, है ना। नेक्स्ट, ये सेम यॉडलिंग है, वही नीले नीले अंबर वाली। अगर मैं इसको ट्राई करूँ तो मेरे को यही पसंद है इस पर।
खैर ये चीज़ें लीडिंग के लिए बहुत ज़्यादा कामयाब है ये इफेक्ट I think. बाकी रिवर्ब के लिए स्ट्रमिंग बहुत अच्छी है, रिवर्ब में स्ट्रमिंग बहुत अच्छी चलती है। Let me show you. अब देखिए ये रिवर्ब पे सेट है इसमें। अब जैसे मैं कैपो लगाऊं फिफ्थ फ्रेट पे एंड देखिए रिवर्ब से कितनी वाइब आ रही है, है ना। खास करके रिवर्ब के साथ मेरे को कुछ भी प्ले करता हूँ जब मैं प्लगिंग वगैरह तो बहुत मज़ा आता है, लाइक that देखो, है ना। तो ये guitar यहाँ से देखिए आप चार्ज हो सकता है एंड यहाँ से ये केबल के साथ कनेक्ट होता है। हाँ हाँ तू आती है सीने में जब जब सांसें भरता हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरता हूँ। हवा के जैसे चलती है तू, मैं रेत जैसे उड़ता हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ। हाँ।
इसका जो नेक प्रोफाइल है वो है सी शेप, काफ़ी स्मूथली मैं शिफ्ट कर पा रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही मेरे को। एंड ओवरऑल ठीक है। जब आप इस गिटार में स्ट्रैप लगा लोगे तो आप स्टैंडिंग पोजीशन में जब गाओगे तो वो बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। छोटू सा गिटार है, क्यूट सी एक वाइब सी आती है, समझ सकते हो आप। ट्रैवल साइज guitar बना ही इसलिए कि आप जगह जगह घूम सको, ट्रैवल कर सको, वीडियोस बना सको, कहीं भी घूमने जा रहे हो बैग से गिटार निकाला, बजाया, then रख दिया, इसलिए है ना। अगर आप इस गिटार को लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। पच्चीस हज़ार समथिंग इसका प्राइस है। अगर आप Sandeep कूपन कोड यूज़ करोगे तो आपको बहुत ही अच्छा discount मिलेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पर्सनली मुझे गिटार बहुत अच्छा लगा, मैं इसको काफ़ी लंबे टाइम के लिए प्ले करने वाला हूँ। काफ़ी अच्छा फील है, काफ़ी प्रीमियम स्पेक्स हैं एंड पच्चीस हज़ार की रेंज में I think it's best. अगर आप कोई गिटार ढूंढ रहे हो ना, आप परफॉर्मर हो, आप ट्रैवल करते हो, तो I think this is the best one. To be honest बता रहा हूँ। अगर आप मुंबई या पुणे में रहते हो तो आप ज़रूर जाइए प्रोक्राफ्ट इंडिया के स्टोर पे, एक बार ज़रूर चेक कीजिए इसको, हैंड टू हैंड प्ले करके देखिए, काफ़ी अच्छा लगा। कूपन कोड यूज़ कर लोगे तो discount मिल जाएगा, नहीं यूज़ करोगे तो नहीं मिलेगा। <laughs>